नए साल में कोई ऐसा दिन नहीं बीता होगा जब भोजपुरी का कोई एक नया गाना रिलीज नहीं हुआ होगा। भोजपुरी के हर बड़े स्टार का गाना साल के शुरुआत से ही लगातार रिलीज हो रहा है। पवन खेसारी से लेकर रितेश पांडे, राकेश मिश्रा सबके सब गाने रिलीज कर रहे हैं। बात की जाए Arvin Akela kallu की तो उन्होंने तो गानों की झड़ी लगा दी है। नए साल के आए पंद्रह दिन भी नहीं हुए और इतने दिनों में ही कल्लू अपना साल का तीसरा गाना लेकर आ गए हैं। आज सुबह सुबह कल्लू का एक नया गाना रिलीज हुआ। गाने का नाम है Ago Chumma। गाना आज सुबह सात बजे रिलीज हुआ है, जिस पर दर्शकों का अच्छा रिस्पांस देखने को मिल रहा है। गाना कैसा है उसके बारे में वीडियो में आगे बात करेंगे। इसके पहले भी इस साल कल्लू के दो और गाने रिलीज हो चुके हैं। तीन दिन पहले ही कल्लू का एक गाना आया था, गाने का नाम था तिलवा। इसे मकर संक्रांति को ध्यान में रखकर बनाया गया था। हालांकि यह गाना इंटरटेनिंग है, इसे फनी टच के साथ बनाया गया है, लेकिन इसमें जो मकर संक्रांति स्पेशल तिल लाई जैसी मिठाइयाँ हैं उसके बारे में बताया गया है। इस गाने को एस आर के म्यूजिक नाम के यूट्यूब चैनल पर रिलीज किया गया था और इस गाने पर एक मिलियन व्यूज पूरा होने वाला है। इसके पहले साल के दूसरे ही दिन यानी दो जनवरी को कल्लू का एक और गाना आया था जिसका नाम था झाल। इस गाने को सारेगामा हम भोजपुरी नाम के यूट्यूब चैनल से रिलीज किया गया था। इस गाने पर भी ढाई मिलियन से ज़्यादा व्यूज होने वाले हैं। इस साल कल्लू के जितने गाने लेकर आ रहे हैं, गाने का नाम काफ़ी अलग सा और यूनिक रह रहा है। साथ ही गाने का म्यूजिक भी बॉलीवुड के हिट गानों से इंस्पायर रह रहा है। झाल गाने का म्यूजिक भी बॉलीवुड के म्यूजिक से इंस्पायर था और आज जो कल्लू का नया गाना आया है Ago Chumma, इसका म्यूजिक भी बॉलीवुड के गाने से इंस्पायर है। अब यह नया गाना कैसा है, इसमें क्या खास बात है और गाने में क्या कमी है, सबके बारे में विस्तार से बताएंगे। वीडियो में आगे इस गाने का रिव्यू करेंगे। उससे पहले नमस्कार, Jhamajham Bhojpuri देख रहे हैं आप और मैं हूं सन्नी मिश्रा। कैमरे के पीछे हमारे साथी विशाल खड़े हैं। कल्लू का नया गाना Ago Chumma आज सुबह सात बजे शेमारू भोजपुरी नाम के यूट्यूब चैनल से रिलीज हुआ है। शेमारू जो बॉलीवुड की एक पुरानी म्यूजिक और फिल्म लेबल है, जिसके बैनर से न जाने कितने ही फिल्में रिलीज हुए होंगे, जिसमें बॉलीवुड के सभी बड़े स्टारों की फिल्में होंगी। अब शेमारू भोजपुरी में भी काफ़ी एक्टिव हो गई है। भोजपुरी के फेमस गायकों के साथ इस चैनल पर गाने आ रहे हैं। हालांकि भोजपुरी में शेमारू का यूट्यूब चैनल कोई ज़्यादा पुराना नहीं है। पिछले साल जून महीने से ही इस चैनल को बनाया गया है और अभी तक इस यूट्यूब चैनल पर मात्र एक लाख सब्सक्राइबर ही जुड़ पाए हैं। यानी कल्लू का जो नया गाना आया है वो एक नए चैनल से आया है। भले ही म्यूजिक कंपनी कितनी भी पुरानी हो, लेकिन उसका यूट्यूब चैनल अभी नया है। फिर भी कल्लू के इस गाने पर ठीक ठाक रिस्पांस देखने को मिला है। इस गाने पर सात घंटे में सवा लाख से के करीब व्यूज था। बात करें इस गाने की तो इस गाने का म्यूजिक राजकुमार और नाना पाटेकर पर फिल्माए गए बॉलीवुड फिल्म तिरंगा के सदाबहार गाने पीले पीले ओ मोरे जानी से इंस्पायर्ड है। कल्लू के गाने का हुकलाइन तिरंगा के गाने के म्यूजिक से उठाया गया है और इस गाने का लिरिक्स साफ सुथरा है। इसमें कुछ भी डबल मीनिंग और असली लिरिक्स नहीं है। गाने के लिरिक्स राइटर हैं विक्की रोशन और विक्की के साफ सुथरे शब्दों में एक बढ़िया सा मनोरंजक गाना लिखा है। गाने के म्यूजिक डायरेक्टर हैं रोशन सिंह। रोशन ने बॉलीवुड गाने से इंस्पायर होकर कुछ अपने अंदाज में एक बढ़िया सा म्यूजिक बनाया है, जिसके बीट ऐसे हैं जो डांस करने पर मजबूर करते हैं और यह गाना भी थोड़ा फनी और एंटरटेनिंग सा है। तो यह गाना शादी और पार्टियों में बजने वाला है और इस पर लोग खूब डांस करेंगे।
हालांकि सबसे अच्छी बात जो इसमें देखने को मिली है, इस गाने में यह स्वीकार किया गया है कि यह म्यूजिक कहीं और से कॉपी किया गया है, वरना तो भोजपुरी में यह रिवाज है कि लोग कहते हैं हम सीना ठोक कर चोरी करेंगे, पर हमें कोई कुछ बोल नहीं सकता है। बॉलीवुड के जिस गाने से कल्लू के गाने का म्यूजिक कॉपी किया गया है, उसके ओरिजिनल म्यूजिक डायरेक्टर जो लक्ष्मीकांत प्यारेलाल हैं, उनको इस गाने में क्रेडिट दिया गया है और यह देखकर काफ़ी अच्छा लगा है। शायद यह इसलिए भी है क्योंकि जिस कंपनी से यह गाना आया है वो बॉलीवुड की एक पुरानी कंपनी है और उन लोगों को क्रेडिट देना पता होता है, वरना भोजपुरी कंपनियों को ये सब करने नहीं आता। गाने में कल्लू के अपोजिट Shruti Rao दिखी हैं। श्रुति इस गाने में बेहद खूबसूरत लगती हैं और उनका एक्सप्रेशन, डांस सब देखने में बहुत क्यूट सा लगता है और श्रुति को देखकर ऐसा लग रहा है कि गाना अगर हिट हुआ तो श्रुति बहुत सारे भोजपुरी दर्शकों की क्रश बनेंगी। कल्लू को इसमें गाने के लिरिक्स के अनुसार एक लोफर के रोल में दिखाया गया है जो श्रुति को छेड़ता रहता है। गाने का वीडियो भी काफ़ी बढ़िया है और इसके कोरियोग्राफर लकी विश्वकर्मा है। लकी हमेशा अपने अच्छे काम के लिए जाने जाते हैं और इस वीडियो में भी उन्होंने अच्छा काम किया है। बाकी आपको हमारा यह रिव्यू कैसा लगा कमेंट करके हमें अपनी राय जरूर बताइएगा। Jhamajham Bhojpuri देख रहे थे आप। भोजपुरी इंडस्ट्री से जुड़ी अन्य खबरों के लिए हमारे साथ बने रहें। धन्यवाद।